Hello everyone, this is Ram Bishnoi and you watching geography Guru. आज के इस एपिसोड में, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, बात करेंगे हम क्लास नाइन्थ की और कंटिन्यू रखेंगे हमारी class ninth SST social science की Most Important Questions की सीरीज को। इस सीरीज में हम chapter wise most important questions आपके साथ शेयर करते हैं और ये Most Important Questions होते कौन से हैं? देखिए, हम इस सीरीज में थ्री टाइप के क्वेश्चंस को इंक्लूड करते हैं। एक तो वो क्वेश्चन जो चैप्टर के मेन थीम या कंसेप्ट से रिलेटेड होते हैं। देखिए, आप चाहे किसी भी क्लास में कोई स्टूडेंट हो, चाहे वो नाइन्थ का हो, टेंथ हो या ट्वेल्थ हो, इलेवंथ हो, कोई भी क्लास हो और कोई भी सब्जेक्ट हो, Hindi, English, social science, maths या जो भी सब्जेक्ट हो, ठीक। जब आपके जो प्री बोर्ड एग्जाम होते हैं, आपके मिड टर्म के एग्जाम होते हैं या बोर्ड एग्जाम होते हैं या एनुअल एग्जाम होते हैं, उसमें 75% जो क्वेश्चंस होते हैं ना, वो इसी टाइप के क्वेश्चंस होते हैं। आपने देखा होगा कई सारे बच्चे हैं पूरे, अगर हम फुल ईयर की बात करें तो इतने सीरियस नहीं दिखते, लेकिन स्कोर अच्छा आ जाता है, क्योंकि जिसको ये पता है कि भाई कौन से क्वेश्चंस हैं जो चैप्टर के मेन थीम से रिलेटेड है, मेन कंसेप्ट से रिलेटेड है, वो एक रात में बाजी पलट सकता है। ओके, तो एक तो इस टाइप के क्वेश्चंस को हमने यहाँ पे इंक्लूड किया है। दूसरे वो क्वेश्चंस होते हैं जो कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं। ओके, कंटिन्यूसली रिपीट होते रहते हैं मतलब कि जो आपके एग्जाम होंगे उसमें चांसेस होते हैं कि भाई ये वाला क्वेश्चन तो आएगा आएगा। ओके, क्योंकि यहीं पे आकर के बात अटकती है, कंसेप्ट यहीं से क्लियर हो रहा है। और एक कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जो आपके प्रीवियस ईयर्स के एग्जाम्स में आए हैं, या यूँ कह लीजिए कि जो एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक में दिए होते हैं। तो इन सबको मिलाकर के हम इस सीरीज़ को लेकर के हैं। आपने देखा भी होगा कि इसी सीरीज़ में हमने पहले भी वीडियो पब्लिश की हैं, इस चैप्टर का वीडियो भी पहले आ चुका है। तो उन वीडियोस में आप कमेंट सेक्शन में जाओगे तो आपको मिलेगा कि काफ़ी सारे क्या आपको 99% स्टूडेंट्स के कमेंट्स मिलेंगे, उसमें यही होगा कि एग्जैक्टली यही क्वेश्चंस आए हैं। तो यहाँ से इसको थोड़ा सा हमने अपडेट किया है इन वीडियोस को, तो यहाँ से भी आपको जितने क्वेश्चंस मिल रहे हैं इससे बाहर कुछ नहीं आना है। ओके, हंड्रेड परसेंट आप इसी कंसेप्ट या फिर इसी वीडियो के साथ जा सकते हो। Let's begin. चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस एपिसोड की, इस वीडियो की। आज का हमारा चैप्टर रहेगा क्लास नाइन्थ Geography का फर्स्ट चैप्टर है भारत स्थिति तथा आकार, India Location and Size. तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे वन मार्कर क्वेश्चन की, यानी कि very short answer type question की। उसके बाद हम बात करेंगे थ्री मार्कर की, और इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी फाइव मार्कर क्वेश्चन यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन नहीं बनेगा जो आपके एग्जाम में पूछा जा सके। ओके, तो वन मार्कर क्वेश्चन में हमारा फर्स्ट जो क्वेश्चन दिया गया है, कर्क रेखा कितने राज्यों से गुजरती है। ओके, ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि कर्क रेखा वो कितने राज्यों से होकर के गुजरती है। तो देखिए कर्क रेखा क्या है कि कर्क रेखा के अगर मान की बात करें, हम वैल्यू की बात करें, तो वो है 23 degree and 30 minute. Okay, 30 minute इसको हम इस टाइप से लिखते हैं, तो इसको हम जस्ट ए मिनट, इसको हम इस टाइप से जीरो लगाएंगे तो ये डिग्री बोला जाएगा और इसको मिनट बोला जाएगा। ये इसकी वैल्यू है। ये भारत के लगभग बीच में से गुजरती है, यानी कि लगभग भारत को दो भागों में बांटती है। ओके, कितने राज्यों से गुजरती है? आठ राज्यों से होकर के गुजरती है। कितनों से? आठ राज्यों से होकर के। इसको याद करने का एक छोटा सा फॉर्मूला भी है। जैसे एक लाइन है, मित्र पर गमछा झाड़। मित्र पर गमछा समझते हो ना, गमछा जो किसान वगैरह है वो एक साफा रखते हैं, गमछा कह लीजिए। ओके, गमछा झाड़, ये एक लाइन है। इसमें उन आठ राज्यों के नाम है जिनसे होकर के हमारी कर्क रेखा गुजरती है, हमारे देश में से गुजरती है। ठीक, तो मी से हो गया मिजोरम, त्रय से हो गया त्रिपुरा, पै से हो गया पश्चिम बंगाल यानी कि वेस्ट बंगाल, रे से हो गया राजस्थान, गै से हो गया गुजरात, मैं से मध्य प्रदेश, छः से छत्तीसगढ़ और झाड़ से झारखंड। ये वो आठ राज्य हैं जिनसे होकर के गुजरती है। अगर क्वेश्चन किसी भी टाइप से पूछा जाए, MCQ के फॉर्मेट में आ जाता है कि भाई ये जो स्टेट्स दिए गए हैं फोर, इनमें से किस स्टेट से होकर के नहीं गुजरती है, तो आप इससे फाइंड आउट कर सकते हो कि किस स्टेट से होकर के नहीं गुजरती है। तो कर्क रेखा जो भारत को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है, दो बराबर हिस्सों में बांटती है, वो आठ राज्यों से होकर के गुजरती है और वो आठ राज्य आप इस लाइन यानी कि मित्र पर गमछा झाड़ से याद कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सेकंड जो हमारा क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है क्षेत्रफल के आधार पर भारत का विश्व में कौन सा स्थान है। तो देखिए क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व का सातवां सबसे बड़ा देश है। अब यहाँ से भी कई सारे क्वेश्चंस निकल सकते हैं इसी क्वेश्चन में से कि भारत से बड़े कितने देश हैं, छः देश हैं, कौन से देश हैं। देखिए उसमें सबसे पहले आपका आ जाएगा रशिया, रूस हो गया, उसके बाद आपका कनाडा हो गया, उसके बाद आपका यूएसए हो गया, उसके बाद आपका चाइना हो गया, उसके बाद आपका ब्राज़ील हो गया, उसके बाद आपका ऑस्ट्रेलिया हो गया। तो ये छः देश है जो भारत से बड़े हैं। तो रशिया की बात करें तो रशिया भारत से साढ़े पाँच गुना बड़ा है। उसके बाद अगर हम कनाडा की बात करें तो कनाडा नियर अबाउट लगभग तीन गुना बड़ा है। यूएसए की बात करें लगभग तीन गुना बड़ा है। चाइना की बात करें लगभग तीन गुना बड़ा है। ब्राज़ील भी लगभग तीन गुना बड़ा है। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये लगभग भारत से ढाई गुना बड़ा है। सातवें नंबर पर भारत आता है। ओके, तो क्षेत्रफल के आधार पर अगर बात की जाए तो भारत विश्व में सातवें स्थान पर है। और अगर हम जनसंख्या की बात करें, अभी 2024 की अगर हम बात करें तो जनसंख्या के आधार पर भारत अभी एट प्रेजेंट वर्ल्ड में पहली पोजीशन पे है, यानी कि हमने चाइना को पीछे छोड़ दिया है। ओके, क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रहेगा, थर्ड क्वेश्चन है, कौन सी देशांतर रेखा को भारत की मानक रेखा माना जाता है? तो 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर की रेखा को भारत की मानक समय रेखा माना जाता है। यानी कि भारत ने जो समय लिया ना वो इसी रेखा से लिया है। दो प्रकार की रेखाएं होती है, ये तो आपने कंसेप्ट तो बिल्कुल क्लियर होंगे ना कि आप अगर ग्लोब में देखोगे तो ग्लोब में इस टाइप से रेखाएं हैं। ये जो सर्कल में है पूरे के पूरे वृत्त में होती है, यानी कि यहाँ पे जीरो डिग्री की आपकी हो गई भूमध्य रेखा। तो ये सारी सारी रेखाएं कौन सी है? ये आपकी अक्षांश रेखाएं हैं। दूसरी रेखाएं होती है जो उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ती है, यहाँ से यहाँ तक आएगी, यहाँ से यहाँ तक आएगी। ओके, ये होती है देशांतर रेखाएं। अब जो देशांतर रेखाएं होती है इसके आधार पे समय तय किया जाता है। ओके, यानी कि जिस रेखा के ऊपर बिल्कुल सीधा सूर्य चमकेगा तो इसका मतलब कि वहाँ पर उस वक्त बारह बज गए दोपहर के, ठीक। तो हमने अपना समय कौन सी रेखा से लिया है? 82 डिग्री 30 मिनट पूर्वी देशांतर की रेखा से लिया गया है। ये जो रेखा है ये इलाहाबाद के नज़दीक से, इलाहाबाद के नज़दीक नैनी है, वहाँ से होकर के ये गुजरती है। ओके, ये बीच में है बिल्कुल इंडिया के, और बीच में से इसलिए हमने इस समय रेखा को लिया है ताकि समय का ज़्यादा फर्क ना पड़े। ओके, अदरवाइज़ क्या होगा कि अगर हम यहाँ बीच में से ना लें तो दो घंटे का डिफरेंस आ जाता है। अरुणाचल प्रदेश में सूर्य सबसे पहले निकलता है, गुजरात में सबसे बाद में निकलता है। तो वहाँ दो घंटे के डिफरेंस को कम करने के लिए हमने क्या किया कि बीच में से जो हमारी मानक समय रेखा 82 डिग्री 30 मिनट गुजरती है उससे हमने समय को निर्धारित कर लिया। तो पूरे देश में समय में ज़्यादा डिफरेंस दिखाई नहीं देता, अदरवाइज इतना लंबा चौड़ा देश है तो वो डिफरेंस दिखाई देता। ओके, हम शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन में थोड़ा डिटेल में भी बात करेंगे कि ये कैसे इफेक्ट डालता है। उसके बाद फोर्थ हमारा क्वेश्चन रहेगा, भारत का कुल क्षेत्रफल कितना है? तो भारत के कुल क्षेत्रफल की बात करें तो ये बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर है। कितना है? बत्तीस दशमलव आठ लाख वर्ग किलोमीटर। अगर इसको आपको पूरा याद करना है तो पूरा कैसे, इसको आप लिख सकते हो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर। ओके, ऐसे भी लिख सकते हो पूरा पूरा, अदरवाइज 32.8 लाख स्क्वायर किलोमीटर आप लिख सकते हो। ओके, उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, फिफ्थ क्वेश्चन को देखिए, पांचवा हमारा प्रश्न है, भारत के किस राज्य में सूर्योदय सबसे पहले होता है, ये हमें बताना है। तो भारत के अरुणाचल प्रदेश में सूर्योदय सबसे पहले होता है। देखिए अर्थ कैसे रोटेट करती है, ये पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, ओके, वेस्ट टू ईस्ट की तरफ घूमती है, ठीक। तो अब अगर हम इंडिया की बात करें, थोड़ा सा अगर हम इंडिया के मैप को बनाने की कोशिश करें यहाँ से ऊपर से, तो यहाँ देखिए कि ये वाला पार्ट है, यहाँ अरुणाचल प्रदेश है। तो अरुणाचल प्रदेश है वो सूर्य के पहले सामने आएगा, ठीक, क्योंकि पश्चिम से पूर्व की तरफ घूम रही है। तो यहाँ पे सूर्योदय है वो सबसे पहले होगा अरुणाचल प्रदेश में, और सबसे अंत में जो सूर्योदय है वो कहाँ होता है, वो होता है गुजरात में, क्योंकि ये सबसे पश्चिम में, ठीक। वैसे भी जो अरुणाचल, अरुण जो शब्द होता है वो सूर्य के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो इसीलिए यहाँ जो इस स्टेट का नाम है वो अरुणाचल है, जहाँ सूर्य सबसे पहले निकलता है, सूर्य का राज्य है ये, ठीक।
उसके बाद नेक्स्ट जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, अगला जो सिक्स्थ मोस्ट इंपॉर्टेंट में हमारा प्रश्न दिया गया, क्षेत्रफल के आधार पर भारत का सबसे बड़ा और छोटा राज्य कौन सा है? तो क्षेत्रफल यानी कि एरिया के बेस पे कहें तो राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है और गोवा भारत का सबसे छोटा राज्य है। ठीक, सिक्किम भी है, कई बार कंफ्यूज हो जाते होंगे आप कि सिक्किम है वो जनसंख्या के आधार पे सबसे छोटा है। अगर एरिया वाइज बात करें तो सबसे छोटा राज्य गोवा रहेगा और सबसे बड़ा राज्य हमारा राजस्थान होगा। सेवन्थ क्वेश्चन देखिए, सेवन्थ जो हमारा क्वेश्चन रहेगा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में, किस पड़ोसी देश के साथ हमारी सबसे लंबी स्थलीय सीमा है? ओके, तो सबसे लंबी स्थलीय सीमा हमारी बांग्लादेश के साथ है। ठीक, अब देखिए हमारे पड़ोसी देशों की बात करें तो पड़ोसी देश कौन से हो गए? Pakistan, Afghanistan, China, Nepal, Bhutan, Myanmar, Bangladesh, ये हैं जिनके साथ हमारी सीमा लगती है। ओके, यूँ कह सकते हैं दीवार लगती है, क्लियर, स्थलीय सीमा लग रही है। और दो हमारे समुद्री पड़ोसी देश हैं, श्रीलंका और मालदीव। तो टोटल हमारे नौ पड़ोसी देश हो गए। अब इसमें सबसे लंबी सीमा किसके साथ लगती है? तो वो बांग्लादेश के साथ लगती है। लेकिन मैप में अगर हम देखें ना, हमारे सामने अगर मैप भी रख दिया जाए तो हमें डाउट होगा कि भाई या तो चाइना हो सकता है या पाकिस्तान हो सकता है, बांग्लादेश तो नहीं होगा। लेकिन बांग्लादेश के साथ लगती है क्योंकि वो जिग जैग वे में है, टेढ़ी मेढ़ी है, तो लेंथ लगभग चार हज़ार किलोमीटर लंबी है। चाइना के साथ अगर बात की जाए तो लगभग थर्टी नाइन हंड्रेड किलोमीटर के आसपास लंबी सीमा लगती है। इसको भी याद करने का एक फॉर्मूला है, बचपन में एमबीए किया, एक लाइन होगी, बचपन में एमबीए किया, ठीक, एमबीए किया। अब देखिए इस लाइन में हमारे उन पड़ोसी देशों के नाम है सीक्वेंस के अकॉर्डिंग जिनके साथ हमारी सीमा लगती है। बचपन में ब से बांग्लादेश, सबसे लंबी सीमा बांग्लादेश के साथ है। च से चाइना, दूसरी सबसे लंबी सीमा चाइना के साथ, फिर प से पाकिस्तान, न से नेपाल, एम से म्यांमार, बी से भूटान और ए से अफगानिस्तान। सबसे छोटी सीमा हमारी अफगानिस्तान के साथ लगती है। बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जब हम यूपीएससी वगैरह की तैयारी करते हैं या गवर्नमेंट जॉब के लिए जब एग्जाम देते हैं, ऐसा कुछ नहीं कोई रॉकेट साइंस आएगा। इसी टाइप के छोटे छोटे क्वेश्चंस हैं जो आपके six seventh eight nine tenth की क्लासेस में से क्वेश्चंस वहाँ पर आते हैं। वहाँ जा कर के ज़्यादातर बच्चे कन्फ्यूज़ हो जाते हैं। तो हम एक सीक्वेंस के अकॉर्डिंग या प्रॉपर तरीके से इनको लर्न करें तो हम शायद कभी नहीं भूलेंगे। तो बचपन में एमबीए क्या है, इस लाइन को याद रखना है जिसमें हम सभी स्टेट्स, सभी जो हमारे नेबरिंग कंट्री है उनको हम सीक्वेंस के अकॉर्डिंग याद कर पाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, अगला जो हमारा प्रश्न रहेगा एट्थ क्वेश्चन है, किस पड़ोसी देश के साथ हमारी सबसे छोटी स्थलीय सीमा है? तो अफगानिस्तान के साथ हमारी सबसे छोटी स्थलीय सीमा है। अभी हमने वो लाइन की थी कि बचपन में एमबीए किया, एमबीए।
A, okay, A for Afghanistan. उसके बाद नाइन्थ क्वेश्चन को देखिए। नाइन्थ अगर हम क्वेश्चन को देखें तो नाइन्थ हमारा क्वेश्चन दिया गया, भारत के किस राज्य की तटीय सीमा सबसे लंबी है? ओके, ये हमें बताना है। तो गुजरात की तटीय सीमा सबसे लंबी है, ठीक। विजिबिलिटीज़ की अगर बात करें तो देखने में आपको लग सकता है कि आंध्र प्रदेश की लंबी है, लेकिन सेम यहीं पर भी वही चीज़ें कि जिग जेग वे में घूम के जाती है, टेढ़ी मेढ़ी है। ओके, तो गुजरात की तटीय सीमा है यानी कि समुद्री सीमा वो सबसे लंबी है। उसके बाद टेंथ हमारा क्वेश्चन रहेगा, कर्क रेखा भारत के कितने अक्षांश से गुजरती है? तो देखिए कर्क रेखा का जो मान है, वैल्यू है, वो है 23 डिग्री 30 मिनट। अगर हम इसको ग्लोब माने तो देखिए सबसे बीच में से जो रेखा गुजरती है वो है जीरो डिग्री की रेखा, उसको बोलते हैं भूमध्य रेखा। और साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश की जो रेखा है उसको बोलते हैं हम कर्क रेखा। ये कर्क रेखा जो भारत के लगभग मध्य से गुजरती है। और ऐसे ही साढ़े तेईस डिग्री जो दक्षिणी अक्षांश की रेखा है उसको बोलते हैं हम मकर रेखा, ठीक। तो ये जो बीच का जोन होता है ना, कर्क रेखा और मकर रेखा का जोन, ये हीट जोन है, यहाँ पे टेम्परेचर कंपेरेटिवली ज़्यादा रहता है, क्लियर। तो कर्क रेखा है वो भारत के मध्य से गुजरती है, आठ राज्यों से होकर के गुजरती है, और वो कितने अक्षांश से गुजरती है? तेईस डिग्री तीस मिनट उत्तरी अक्षांश से। ये जो ऊपर तेईस के साथ दिया गया इसको डिग्री बोलेंगे और उसको बोलेंगे हम मिनट। इसको हम बोलने में साढ़े तेईस डिग्री भी बोल देते हैं क्योंकि एक डिग्री में साठ मिनट होते हैं, तो तीस आधे हो गए। ओके, तो आधे हैं तो हम ऐसे बोल सकते हैं ना, साढ़े तेईस डिग्री ऐसा भी बोला जाता है, या आपने सुना होगा कि टीचर ऐसे बोल देते हैं। उसके बाद इलेवेंथ हमारा क्वेश्चन दिया गया। इलेवेंथ क्वेश्चन को देखिए, इलेवेंथ क्वेश्चन है, just a minute, eleventh question को देखिए। इलेवेंथ क्वेश्चन दिया गया है, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा था? देखिए है नहीं लिखा है कौन सा था, तो भारत का सबसे दक्षिणी जो बिंदु है वो इंदिरा पॉइंट था या है, अभी भी बोल सकते हो है। ये कहाँ है? देखिए अगर हम मुख्य भूमि की बात करें, मुख्य भूमि को अगर हम देखें इंडिया के, तो मुख्य भूमि मतलब जहाँ से हम साउथ से, जस्ट ए मिनट, जैसे हम साउथ इंडिया की बात करें तो ऐसे कुछ बना हुआ है, तो यहाँ पर मुख्य भूमि है। तो मुख्य भूमि का दक्षिणी बिंदु जो है वो क्या है? वो है कन्याकुमारी, ठीक। लेकिन इन्होंने पूछा भारत का, ऐसा नहीं लिखा ना मुख्य भूमि, भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है? तो यहाँ देखिए, यहाँ पर आ जाता है हमारा अंडमान निकोबार, और अंडमान निकोबार है ना जो इस लाइन से भी थोड़ा नीचे की साइड में गया ना, ऐसे ऐसे है। तो इसका अंडमान निकोबार का सबसे दक्षिण वाला पॉइंट है ना, वो भारत का भी दक्षिण वाला पॉइंट है सबसे, क्योंकि वो थोड़ा और नीचे चला गया। क्योंकि भारत का जो ये वाला पार्ट है ये है एट डिग्री फोर मिनट पे, एट डिग्री फोर मिनट, जबकि ये वाला है ये six degree four five minute है इसका, यानी कि उससे भी नीचे और पास आ गया किसके, जीरो डिग्री के। तो उसका नाम है इंदिरा पॉइंट। इंदिरा पॉइंट भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है। हालांकि 2004 की सुनामी के बाद ये पानी में डूब गया, यानी कि यहाँ पर ये बाहर दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन अभी भी ऑफिशियली तौर पर यही भारत का सबसे दक्षिणी पॉइंट है। ठीक, तो दक्षिणी बिंदु अगर पूछा जाए भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु कौन सा है, तो इंदिरा पॉइंट उसका आंसर रहेगा। अगर ये पूछा जाए कि भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणी भाग कौन सा है, तो वो कन्याकुमारी है। ठीक, उसके बाद ट्वेल्थ क्वेश्चन को देखिए, बारहवां हमारा प्रश्न है, भारत में राज्यों तथा केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो भारत में कुल 28 राज्य तथा 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। कितने राज्य हैं? 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक, अब देखिए अगर हम बात करें तो हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश हैं, पहले 7 थे, उसके बाद जम्मू कश्मीर और लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बना दिया, 9 हो गए। अब 9 से 8 कैसे हो गए? दादरा नगर हवेली और दमन एंड दीव दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश थे, उनको मिलाकर के एक कर दिया गया, तो ये हो गए 8। और उन राज्य कितने थे? 29 थे, उनमें से जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं रहा तो वो 28 हो गए और ये हो गए 8, 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो ये रहेंगे इस चैप्टर के most important one marker questions जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। Now let's move to the next segment, और यहाँ पर दिए गए इस चैप्टर के most important short answer type question यानी कि 3 मार्कर क्वेश्चन। जैसा मैंने बताया कि इस चैप्टर में से लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस आपके एग्जाम के लिए नहीं रहेंगे, नहीं बनेंगे, तो यहाँ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस भी लिमिटेड रहेंगे। हालांकि ये जो 3 क्वेश्चंस दिए गए इनमें से कोई एक क्वेश्चन कंफर्म आपके एग्जाम में आएगा। तो इसमें पहला जो हमारा क्वेश्चन दिया गया कि भारत का अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार कितना है। ठीक, तो ये अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है, इसको समझने के लिए मैंने चैप्टर को डिटेल में भी आपके साथ शेयर किया हुआ है, तो वहाँ से आप इस चैप्टर को समझ सकते हो ताकि आपको ये कंसेप्ट भी क्लियर हो जाए। थोड़ा सा तो मैंने बताया था कि इस टाइप से ये ग्लोब है, तो ग्लोब में जो 0 डिग्री की रेखा है दैट इज़ द भूमध्य रेखा, ओके, इक्वेटर है। तो इक्वेटर के पैरेलल जितनी भी रेखाएं हैं उनको बोलते हैं हम अक्षांशीय रेखाएं, ओके, अक्षांशीय रेखाएं। और जो रेखाएं उत्तरी ध्रुव को दक्षिणी ध्रुव से जोड़ती है ये होते हैं अर्धवृत्त, इनको बोलते हैं देशांतर रेखाएं। ठीक, अब देखिए भारत कहाँ पे है, हमें इस ग्लोब के अकॉर्डिंग देखना है कि भारत कहाँ पे है। अब आपके घर का भी एक प्रॉपर एड्रेस होता है ना कि आपका घर कहाँ पे है, तो ऐसे भारत की एक ज्योग्राफिकल लोकेशन होती है कि कितने डिग्री अक्षांश से शुरू होकर के कितने डिग्री अक्षांश तक चलेगा, कितने देशांतर से कितने देशांतर के बीच में, ऐसे बताना होता है। ठीक, डिटेल में जाइएगा, चैप्टर दिया गया है, उसका लिंक मैं नीचे प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से आप कंसेप्ट को समझ सकते हो, क्योंकि समझना बहुत ज़रूरी है। यहाँ पे मैं आपको उतना डेप्थ में नहीं ले जा रहा हूँ, सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि इसका आंसर क्या रहेगा और कैसे रहेगा। तो देखिए भारत का जो अक्षांशीय और देशांतरीय विस्तार है, तो भारत 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट उत्तरी अक्षांश। ओके, देखिए अक्षांश ये जो रेखाएं होती है ना ऐसे, यहाँ पे, तो यहाँ पर भी वन डिग्री की है, यहाँ भी वन डिग्री की है, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है। ओके, तो ये सब सेम रहेगी। अब उत्तरी है तो उसके आगे उत्तरी लिखना जरूरी है। जैसे देखिए कि वन डिग्री यहाँ भी है, वन डिग्री यहाँ भी है, होता है ना आपके सेक्शन ए में भी टू रोल नंबर है, सेक्शन बी में भी टू है, तो आगे कैसे लिखते हो, सेक्शन लिख देते हो one A one B, okay, sixteen A sixteen B like that. तो ऐसे हमें लिखना होता है। तो भारत कहाँ है, उत्तरी गोलार्ध में। ओके, उत्तरी गोलार्ध में है ना, पहली चीज़ क्लियर होगी। अब उत्तरी गोलार्ध में है तो भारत उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश के बीच में, यानी कि अगर हम यहाँ से इंडिया को शुरू करें और नीचे वाला पार्ट ये करें तो यहाँ आठ डिग्री चार मिनट की लाइन गुजरी है और यहाँ से गुजरी है सैंतीस डिग्री छः मिनट की लाइन। ओके, तो आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री, यहाँ पे अगर हम गुजरात वाले साइड जाएं तो यहाँ से है सिक्सटी एट डिग्री, अड़सठ डिग्री सात मिनट से सतानवे डिग्री दो पाँच मिनट, यहाँ पे अगर हम अरुणाचल प्रदेश की जाएँ तो यहाँ पे सतानवे डिग्री की लाइन है। ठीक, तो भारत उत्तरी गोलार्ध में आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छः मिनट उत्तरी अक्षांश तथा अड़सठ डिग्री सात मिनट से सतानवे डिग्री दो पाँच मिनट पूर्वी देशांतर के बीच में स्थित है। तो ये भारत की अक्षांशीय और देशांतरीय लोकेशन है। ये है आपकी अक्षांशीय लोकेशन, अक्षांश के बेस पे हम कहाँ पे हैं, और ये हमारी देशांतरीय लोकेशन यानी कि देशांतर के बेस पर हम कहाँ पर हैं। कर्क रेखा भारत को लगभग दो बराबर भागों में बांटती है, तो इससे भी एक आइडिया हो जाता है कि भारत कहाँ है, कि कर्क रेखा का आधा ऊपर के हिस्से में है और आधा उससे दक्षिण में आ जाता है, आधा उत्तर में आ जाता है। ठीक, तो ये हो गई भारत की अक्षांशीय और देशांतरीय लोकेशन या उसका विस्तार क्या है। उसके बाद सेकंड जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, सेकंड क्वेश्चन है थ्री मार्कर में, अरुणाचल प्रदेश में सूर्य गुजरात से दो घंटे पहले निकलता है, जबकि दोनों राज्यों में घड़ी एक ही समय दर्शाती है, स्पष्ट कीजिए। ठीक, इसको हमें बताना कि भाई पहली बात तो ये कि अरुणाचल प्रदेश में पहले क्यों निकलता है, फिर हमें बताना कि चलो ठीक है पहले निकलता है, फिर टाइम एक जैसा क्यों है, ठीक, और दो घंटे ही पहले क्यों निकलता, पहले निकलता तो, तो एक अलग मसला है, लेकिन दो घंटे फिक्स दो घंटे पहले क्यों निकलता, सारी चीज़ें क्लियर करनी है। तो देखिए पृथ्वी जो है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है। ओके, पश्चिम से पूर्व की तरफ, आपके अगर आप नॉर्थ की तरफ फेस करके बैठो तो आपके लेफ्ट हैंड से राइट हैंड की साइड में ऐसे घूम रही है। ठीक, और इसके कारण पूर्वोत्तर भारत में, क्योंकि सूर्य तो फिक्स है ना, मान लीजिए कि आप जहाँ पर बैठे हो ऊपर जो फैन चल रहा है तो वो सूर्य है, और अर्थ कैसे घूमेगी आपके लेफ्ट हैंड से राइट हैंड के साइड में, ऐसे बुक को घुमाइए, ठीक, ऐसे घूमती है। तो जो आपकी बुक का जो पार्ट ईस्ट की साइड में होगा वो पहले पंखे के नीचे आएगा ना, फैन के, सीलिंग फैन के नीचे आएगा, यानी वहाँ पे सूर्य पहले दिखाई देगा, यानी सूर्योदय वहाँ पहले होगा। तो पृथ्वी है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, इसके कारण जो पूर्वोत्तर भारत होता है उस पूर्वोत्तर जो भाग होगा उसमें सूर्य पहले निकलेगा। अब अरुणाचल प्रदेश क्योंकि हमारे पूर्व में है, ईस्ट में है, तो वहाँ पर सूर्य सबसे पहले निकलेगा। क्लियर? पूर्व में है ना, तो अरुणाचल प्रदेश में सूर्य पहले निकलेगा। यह चीज़ तो क्लियर हो गई कि पृथ्वी है वो पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है, तो जो भाग पूर्व में होता है वहाँ पे सूर्य पहले निकलता है। ठीक। अब अरुणाचल प्रदेश क्योंकि पूर्व में है तो इसलिए वहाँ पर सूर्य जो सूर्योदय है वो पहले होता है। और गुजरात क्योंकि पश्चिम में है, सबसे पश्चिम में गुजरात है, तो वहाँ पे सूर्योदय सबसे लास्ट में होगा। इतनी चीज़ तो समझ में आ गई ना, सूर्य अरुणाचल प्रदेश में पहले क्यों निकलता है। अब बात आती है कि दो घंटे पहले निकलता है। अब दो घंटे पहले क्यों निकलता है उसको भी हम समझ लेते हैं कि जो सूर्य है वो एक देशांतर को पार करने में चार मिनट का समय लेता है। कितना? चार मिनट का। ठीक। और गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में तीस डिग्री का अंतर है। अब तीस डिग्री का अंतर हो गया ना गुजरात और अरुणाचल प्रदेश के बीच में, तो तीस को अगर हम चार से मल्टीप्लाई करें तो एक सौ बीस मिनट हो गए। एक सौ बीस मिनट मतलब दो घंटे, तो ये दो घंटे का अंतर हो गया। अभी हमने किया था ना कि अड़सठ डिग्री सात मिनट से सतानवे डिग्री दो पाँच मिनट, ऊपर नेक्स्ट क्वेश्चन में किया ना, ये भारत का देशांतरीय विस्तार है। तो ये वाली रेखा तो है गुजरात के पास और ये वाली रेखा है अरुणाचल प्रदेश के पास। दोनों में से अगर सत्तानवे में से अड़सठ सेवन माइनस करें तो नियर अबाउट थर्टी होता है, यानी कि तीस डिग्री का अंतर है दोनों में। अब सूर्य एक डिग्री को पार करने में लेता है चार मिनट, ठीक, और तीस डिग्री का अंतर है तो तीस डिग्री को पार करने में लेगा एक सौ बीस मिनट। इसलिए सूर्य है वो अरुणाचल प्रदेश में गुजरात से दो घंटे पहले निकलता है। क्लियर। अब एक और चीज़ आती है कि घड़ी एक जैसा समय क्यों दिखाती है, कि हमने जो समय फिक्स किया ना देश का, वो ना तो हमने अरुणाचल प्रदेश के अकॉर्डिंग किया, ना ही हमने गुजरात के अकॉर्डिंग किया। हमने क्या किया कि जो अड़सठ डिग्री और जो सतानवे डिग्री के बीच की लाइन है वो होती है लगभग बयासी डिग्री थर्टी मिनट की लाइन, वहाँ से समय लिया है कि वहाँ के अकॉर्डिंग हमने समय फिक्स किया है। तो ये जो मानक समय रेखा है वो है बयासी डिग्री तीस मिनट की मानक समय रेखा, और इसके आधार पर हमने पूरे देश का समय सेट किया। इसलिए घड़ियां हैं वो एक जैसा ही समय दिखाएगी। ओके, ये इसलिए किया गया, अगर हम अगर आ, ऐसा कुछ करते कि अरुणाचल प्रदेश का चलो समय अलग कर दें सूर्योदय के हिसाब से, गुजरात का अलग कर दें, दिल्ली का अलग कर दें, यूपी का अलग कर दें, हरियाणा का अलग कर दें, तो बहुत सारी कन्फ्यूजन क्रिएट हो जाती हो जाती ना। अगर मान लीजिए कि शाम को अनुपमा अनुपमा सीरियल अगर हमें देखना होता तो वो टीवी वाले कैसे बताते, देखिए रात के साढ़े सात बजे, कहाँ देखिए साढ़े सात बजे आप देखिए अरुणाचल प्रदेश में, बंगाल में देखिए आपको रात को आठ बजे, यूपी में आप देखिए साढ़े आठ बजे, दिल्ली में देखिए नौ बजे, कंफ्यूज हो जाते हैं कि भाई कहाँ पे क्या बता रहे हैं। तो इस एकरूपता को बनाए रखने के लिए हमने क्या किया कि देश के बिल्कुल बीच में से गुजरने वाली बयासी डिग्री तीस मिनट की रेखा को हमने मानक समय रेखा घोषित कर दिया और उसी के आधार पर पूरे देश का समय तय कर दिया ताकि किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन ना रहे। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला जो हमारा क्वेश्चन रहेगा, थर्ड क्वेश्चन रहेगा, तीसरा जो हमारा प्रश्न है, हिंद महासागर में भारत की केंद्रीय स्थिति के क्या लाभ है? ओके, अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया कुछ ऐसा है इंडियन ओशन में, ठीक। अब यहाँ पे अरब सागर आ गए, यहाँ पे बंगाल की खाड़ी, यहाँ पे इंडियन ओशन, ये भी अरब सागर की पार्ट है। ओके, अरब सागर के नहीं, हिंद महासागर के, इंडियन ओशन की पार्ट है, ठीक। अब इंडियन ओशन के बीच में बिल्कुल सेंटर में इंडिया आता है और ये एकमात्र ओशन है, एकमात्र महासागर है विश्व का जिसका नाम किसी देश के ऊपर रखा गया। ओके, हिंद महासागर, इंडियन ओशन। बाकी देखिए चाहे वो पैसिफिक ओशन हो, चाहे वो अटलांटिक ओशन हो, चाहे वो आर्कटिक ओशन हो, चाहे वो साउदर्न ओशन हो, किसी का देश के नाम के ऊपर नाम नहीं है, इंडिया के नाम के ऊपर एक महासागर का नाम है। इससे पता चलता है कि भारत का कितना दबदबा है इसमें, क्योंकि भारत इस महासागर के, इस ओशन के बिल्कुल बीच में आ जाता है, ठीक। अब इस लोकेशन के भारत को क्या फ़ायदे होते हैं वो हमें बताना है। तो एक तो देखिए सांस्कृतिक आदान प्रदान में ये मददगार है। अब हमारा देश सेंटर में है तो हमारा देखिए अरबों से, अरब के देश हैं उनसे भी अच्छे संबंध है, अफ्रीका के देशों से भी अच्छे संबंध रहे हैं, इंडोनेशिया, थाईलैंड, म्यांमार, मलेशिया, यहाँ से भी अच्छे संबंध रहे हैं। ओके, एक तो सेंट्रल लोकेशन से ये हुआ कि हमारे दूसरे देशों से जो हमारे सांस्कृतिक आदान प्रदान है वो प्राचीन समय से अच्छा रहा है, प्राचीन समय से हमारा व्यापार होता रहा है, प्राचीन समय से यहाँ से संस्कृति का प्रचार प्रसार होता रहा है। यहीं से देखिए बौद्ध धर्म पूरे विश्व में फैल गया, यहीं से फैला है। जो व्यापारी आए हैं, यूरोपियन आए हैं, वो इसी के कारण तो आए ना कि हमारी सेंट्रल लोकेशन थी, ठीक। तो एक तो ये कि इससे सांस्कृतिक आदान प्रदान में हमें मदद मिली है। दूसरे ये कि विदेशी व्यापार में सहायक है, क्योंकि भारत हिंद महासागर के बिल्कुल मध्य में स्थित है। एक लंबी चौड़ी हमारी तटरेखा है, सात हज़ार पाँच सौ सोलह दशमलव छः किलोमीटर लंबी हमारी तटरेखा है, ठीक। ये हमारी तटीय रेखा यहाँ से शुरू होकर के यहाँ तक जाती है। अब इतनी लंबी चौड़ी जो तटरेखा है, इस तटरेखा के ऊपर काफ़ी सारे पोर्ट है, काफ़ी सारे पतन है, बंदरगाह है, ठीक। अब इन पोर्ट बंदरगाह से विदेशी व्यापार में सहायता मिलती रही है और अब भी मिल रही है। हमारा जो पिचानवे प्रतिशत विदेशी व्यापार है वो इसी पोर्ट से, इसी तटीय भागों से होकर के होता है, इन्हीं बंदरगाहों से होता है। तो विदेशी व्यापार में सहायक है, क्योंकि ये सबसे सस्ता व्यापार जो परिवहन का साधन होता है वो समुद्री मार्ग ही होते हैं, तो समुद्री मार्ग के रास्ते मिल रहे हैं, एक तो ये भी फायदा हो गया। तीसरा, संसाधनों की प्राप्ति भी होती है, जिसे मछली पालन के लिए महत्वपूर्ण है। ओके, इससे हमें नमक मिलता है, कई सारे और मिनरल प्राप्त होते हैं, जैसे मुंबई हाई है, मुंबई से दूर अगर हम वेस्ट की साइड में जाएं तो अरेबियन सी में मुंबई हाई है। हमारे देश का 62% जो खनिज तेल है, मिनरल ऑयल है, वो वहीं से निकलता है, तो कई सारे खनिज भी प्राप्त होते हैं। चौथा, सैनिक महत्व भी है। देखिए देश की सुरक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखिए लंबी चौड़ी तटरेखा है, तो किसी भी देश के लिए तुरंत हमला करना इतना आसान नहीं है। ओके, तो ये चार इंपॉर्टेंट आप पॉइंट लिख सकते हो कि इस केंद्रीय स्थिति के या हिंद महासागर के मध्य में होने से भारत को ये फ़ायदे प्राप्त होते हैं। तो इस चैप्टर में से यही रहेंगे आपके Most Important Questions. होपफुली ये छोटा सा वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहा होगा। बाकी अगर वीडियोज़ की बात करें तो बाकी चैप्टर ऑलरेडी मैं पब्लिश कर चुका हूँ, ठीक। तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, class ninth SST most important questions, वहाँ से आप फाइंड आउट कर सकते हो। और अभी जो ये वीडियोज़ आ रही हैं ये अपडेटेड वर्जन है, यानी कि कुछ छूट गया था या कुछ रिसेंट में चेंज हुआ तो उसके अकॉर्डिंग धीरे धीरे करके आपको बाकी सारे वीडियोज़ भी मिल जाएंगे। English medium, Hindi medium, both medium में हम लेकर के आएंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.